Hello everyone, myself Neha Chandrakar. आज का हमारा टॉपिक है Newton Raphson's method for polynomials equations. इसमें जो है हम पॉलिनोमियल इक्वेशंस या नॉन लीनियर इक्वेशंस जो होते हैं उसको हम इसमें जो है न्यूटन्स मेथड से हम देखेंगे कि कैसे हम जो है उसके रूट्स जो है फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले जो है इसके लिए आपको फॉर्मूला जो है एल्गोरिथम जो है आपको पता होना चाहिए कि न्यूटन रैप्सन मेथड में है ना, क्योंकि ये न्यूमेरिकल मेथड है तो न्यूमेरिकल मेथड में आपको पता है कि हम जो है फॉर्मूलाज और इसका जो मेथड है वो हमको अगर पता चल जाए तो हम इजीली जो है उसके जो सॉल्यूशंस तक हम आराम से पहुँच सकते हैं। तो यहाँ पे जो इसका फॉर्मूला है वो है आपका x n plus one is equals to x n minus f of x n divided by f dash x n. जैसे कि आप देख रहे हैं हमको क्या पॉलिनोमियल इक्वेशंस का जो रूट्स है वो फाइंड आउट करना होता है। न्यूटन्स रैप्सन मेथड बोल सकते हो या न्यूटन मेथड बोल सकते हो आप। तो यहाँ पे जो है ये होता है x n minus f of x n, that means कि ये जो हमारा एक फंक्शन है, है ना, वो आपके पास जो क्वेश्चन इस पे है जो है फंक्शन दिया रहेगा तो ये एफ ऑफ एक्स एन रहेगा और उसका जो डिफ्रेंशिएशन टर्म्स है वो रहेगा एफ डैश एक्स एन। तो सिर्फ यही बस याद रखना है आपको, ये जो आपका फॉर्मूला है। उसके बाद जैसे कि बाइसेक्शन मेथड में हमने देख लिया है और न्यूटन रैप्सन का हमने और भी क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो उसमें हमने देखा था उसका वर्किंग रूल सेम पैटर्न रहता है जैसे कि बाइसेक्शन मेथड में रहता है। That means कि हमें जो है x one, x two, x three ये सब फाइंड आउट करना होता है और ये तब तक हमको जो है ये प्रोसीड करना है जब तक कि जो रूट्स की जो वैल्यू होती है वो जो है डेसिमल के बाद जो है वो कम से कम टू प्लेसेस थ्री प्लेसेस तक क्या सेम ना आ जाए, है ना। तो वो हमको रिपीटेशन तब तक करना है, रूट्स तब तक निकालने हैं जब तक कि जो वैल्यूज़ है वो पॉइंट के बाद थ्री डेसिमल या टू डेसिमल पॉइंट तक वो जो है क्या हो सेम हो जाए। तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि न्यूटन रैप्सन मेथड से क्वेश्चंस, डायरेक्ट मैं आपको वही क्वेश्चन बताऊंगी that how to solve non linear equation या न्यूमेरिकल जो मेथड है उसको हम कैसे जो है उसको सॉल्व करेंगे। न्यूमेरिकल मेथड कौन सा हमारा न्यूटन्स मेथड है। Non linear linear equation example से हमारे यहाँ पे कि फर्स्ट एग्जांपल ये है कि x plus sine x is equals to zero, यानी कि हमारा जो फर्स्ट फंक्शन है वो दे दिया गया है f of x is equals to है x plus sine x.
ये हमारा first equation is equals to ये ज़ीरो है है ना। अब यहाँ पे हमें जो इसको क्या करना है, इसको हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पे है और सेकंड मेथड, सेकंड क्वेश्चन हमारा x square minus x into sine x minus cos x equals to zero है। तो यहाँ पे हम इसको देखते जाएंगे। फर्स्ट है Newton Raphson method, how to approach. हम जो है न्यूटन रैप्सन मेथड से कैसे पहुँच सकते हैं इसके लिए। So let use let us x zero be an approximate root of f of x equals to zero. मान लेते हैं कि जो एक्स ज़ीरो जो है एक फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन जो रूट है वो है हमारा फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन है ना। तो उसके लिए जो हम क्या करेंगे, f of x is equals to first हमारा जो हमारा यहाँ पे जो पॉलिनोमियल इक्वेशन है उसको हमने इक्वल टू ज़ीरो जैसे कि दे दिया गया है क्वेश्चन पे वो ले लिए हैं। Now let x one is equals to x zero plus h. जैसा कि आपको पता है कि बाइसेक्शन मेथड में हम जो है नेक्स्ट स्टेप निकालने के लिए फॉर्मूला होता है नेक्स्ट नेक्स्ट रूट निकालने के लिए a plus b by two, ये होता है आपका बाइसेक्शन में। और रैप्सन मेथड में आपको क्या करना है कि एक्स वन नेक्स्ट जो रूट है वो निकालने के लिए आपको क्या करना है, x one is equals to हो जाएगा x zero plus h be the correct root, ये जो हमारा जो है करेक्ट रूट हो। Then using using the formula Taylor series we get, है ना। तो यहाँ पे जो है आपके पास ये टेलर सीरीज आपको पता ही है कि कैसे हम इसको फाइंड आउट करते हैं, है ना। F of x zero plus h is equals to f of x zero plus h f dash x zero plus h square by two factorial f plus into f double dash x zero up to and so on. तो यहाँ पे जो है आपको f of x zero plus h जो है वो निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमने जो है यहाँ पे एक्स is equals to रखा हुआ है, x one is equals to हमारे पास एक्स ज़ीरो प्लस एच है। तो यहाँ पे ये हमने निकाला है और ये जो आपका पैटर्न निकलेगा वो है आपका टेलर सीरीज से, जैसे कि आपको पता ही है टेलर सीरीज में होता क्या है। Now we assume that f of x zero plus h is equals to, इसके बाद हम जो है क्या करेंगे यहाँ पे जो है x f of x zero plus h is equals to zero ले लिया, because x zero plus h be the correct root, है ना। एक्स जीरो प्लस एच यानी कि जो हमने एक्स वन लिया है वो एक करेक्ट रूट ले लिया है, तो वो एक्स जीरो प्लस एच भी क्या हो जाएगा, एक करेक्ट रूट हो जाएगा, है। The above condition we get zero is equals to, यहाँ पे आपको क्योंकि हमने क्या लिया यहाँ पे f of x zero plus h is equals to हमने ले लिया है, यहाँ पे ज़ीरो ले लिया है ना, ये वाला टर्म्स। तो यहाँ पे ज़ीरो is equals to हो जाएगा और एफ ऑफ एक्स ज़ीरो ये जो टर्म है आपका कहाँ से आया है, ये यहाँ पर से आया है कि f of x zero plus h is equals to हो गया यहाँ पे f of x zero plus h into f dash x zero प्लस यहाँ पे प्रोसीजर जो है एंड सो ऑन टाइम्स तक चलते जाएगा। अब यहाँ पे हम जो है, यहाँ पे देखते हैं h is equals to so h is equals to हमारे पास यहाँ पे देखिए आप minus f of x zero divide by f dash x zero और हमको जो है बाय न्यूटन रैप्सन मेथड से अगर हम यहाँ पे n is equals to zero put कर दें, है ना, इस इक्वेशन पे, इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट से तो यहाँ पे क्या मिलेगा एक्स ज़ीरो यहाँ पे minus f of x zero divided by यहाँ पे हो जाएगा एफ़ डैश एक्स ज़ीरो, है ना। तो यहाँ पे जो हम वही काम करेंगे, एक्स वन निकालने के लिए यहाँ पे हमने पुटअप किया है n is equals to zero इस एल्गोरिथम में। तो यहाँ पे आपको ये पैटर्न, ये जो है आपको नेक्स्ट स्टेप में मिल जाएगा एक्स वन। उसके लिए फर्स्टली आपको क्या चाहिए, एफ ऑफ़ एक्स एन है यानी कि एक्स ज़ीरो चाहिए और f of x f dash x zero चाहिए। तो यहाँ पे हम वो देख लेते हैं। तो f of x is equals to क्या हमारे पास x cube minus three x minus five. तो यहाँ पे इसका एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, three x square minus three. और यहीं पर जो है हम जो है इस इंटरवल पे एफ ऑफ़ थ्री और टू पे रख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, twenty seven minus nine minus five is equals to हो गया आपका थर्टीन। वैसे ही हम जो है एफ डैश थ्री पे अगर यही वैल्यू रखें तो यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी ट्वेंटी फोर, है ना। आपको बस वही काम करना है, उसकी वैल्यू को जो है पुटअप कराना है यहाँ पे। दैट यहाँ पे फिर आप देखेंगे एक्स वन, यहाँ पे आप देखिए जैसे कि अभी फॉर्मूला मैंने बताया कि x one is equals to हो जाएगा आपका x zero minus f of x zero अब divided by f dash x zero. तो यहाँ पे जो है सबकी वैल्यू हमने निकाल ली है, x zero is equals to है आपका थ्री, तो ये हो गया आपका three, three minus f of three divided by f dash three. फिर सबकी वैल्यू को हम रखेंगे तो थ्री माइनस ये हो गया आपका f of three thirteen, thirteen divided by हो गया आपका यहाँ पे ट्वेंटी फोर। तो ये वैल्यू जो है आपकी आ गई है two point four five eight three, है ना। यहाँ पे ये वैल्यू आपको एक, ये फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन रूट आपको मिल गया है। सेकंड अप्रोक्सीमेशन रूट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उस फंक्शन पे जो वैल्यू आई है फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन रूट, है ना, उस वैल्यू को उस फंक्शन में पुट करना पड़ेगा, उसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन रूट में जो आई है value two point four five eight three, वो वैल्यू हम जो फंक्शन में रख दिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two point four five eight three का cube minus three into x है, तो एक्स की जगह में हो गया two point four five eight three minus five. इसकी जो वैल्यू है वो हम यहाँ पे देखते हैं, वो वैल्यू है आपकी यहाँ पे पॉजिटिव पे है और वो वैल्यू जो है आपका आया है fifteen point one two nine seven. तो ये वैल्यू जो है आपकी आ गई है और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे जो वैल्यू है ये है two point four eight one two है, है ना। ये वैल्यू आपकी ये एफ डैश पर है, वैल्यू जो है f dash two point four five eight three पर जो है यहाँ पे जो वैल्यू है वो है fifteen point one two nine seven है ना? तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो वैल्यू है वो क्या है, आपकी पॉजिटिव वैल्यू है। तो पॉजिटिव वैल्यू है that means आपका जो है यहाँ पे यहाँ पे हमको नेक्स्ट जो रूट है वो निकालना पड़ेगा F x two is equals to यहाँ पे अब आप देखेंगे कि हमारा जो रूट है वो कौन सा होगा, है ना? तो यहाँ पे हम जो है एक्स ज़ीरो और एक्स वन की बात करें।
जहाँ पे जो है x one is equals to हमारे पास आया था, है ना? अब उसके बाद हम एक्स टू में देखते हैं x two is equals to आया two point two nine four three. Value रखने के बाद जो वैल्यूज जो है यहाँ पे आई है फ़ंक्शन पर, वह है आपका यहाँ पे two point nine two nine four three है। अब वही काम हमको फिर से यहाँ पे रिपीट करना है, जैसे कि हमारा एक्स टू आ गया है तो फिर से हम जो है फ़ंक्शन पर उसकी वैल्यू जो है पुट करते हैं। तो फ़ंक्शन पर जब वैल्यू हम पे पुट किए यहाँ पे two point two nine four three पे तो ये वैल्यू जो आपकी आई है zero point one nine three nine. ये वैल्यू आने के बाद फिर से आपको उसका डेरिवेटिव फिर उसकी वैल्यू निकालनी है डेरिवेटिव पर। तो वो जो वैल्यू है आपकी आई है twelve point seven nine one four. यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो है आपका zero point one four one nine three nine है, तो जो पॉजिटिव वैल्यू है। तो नेक्स्ट जो है आपका ए और बी बोल सकते हैं, या फिर आप जो है ज़ीरो प्लस एच जो आपका है वो चेंज हो जाता है यहाँ पे। तो ये जो वही रहेगा x three is equals to यहाँ पे क्या हो जाएगा नेक्स्ट पे अब जो फॉर्मूला है वो x two minus f of x two divided by f dash x two. ये जो अब यहाँ पे फॉर्मूला आ गया है तो x three is equals to आपका क्या हो जाएगा, जो हमारा जो एक्स टू है वो कितना आया है, वो एक्स टू है आपका two point two nine four three है ना। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी two point two nine four three minus f of two point two nine four three divided by f dash two point two nine four three. और इसको जब सॉल्व करते हैं, हर एक वैल्यू हमारे पास है, है ना, तो इसको जब सॉल्व करेंगे कैल्सी के थ्रू से आप सॉल्व करिएगा, क्योंकि इसमें जो है कैलकुलेटर का यूज़ करना अलाउ रहता है आपके एग्जाम में, क्योंकि ये न्यूमेरिकल मेथड का जो क्वेश्चन है, तो इसमें जो है आपको कैल्सी का यूज़ करना यहाँ पे अलाउ रहता है, बस आपको कैल्सी चलाना आना चाहिए। तो ये एक्स थ्री की वैल्यू आई है आपकी two point two seven nine one. यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाने के बाद अब इस वैल्यू को हम फ़ंक्शन में पुट करते हैं और ये जो वैल्यू है उस इक्वेशन पर रखने से उसकी जो वैल्यू आएगी वो है आपकी ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो है one zero two one nine. ये वैल्यू आने के बाद आपको जो उसका फिर से यहाँ पे देखना है, है ना। अभी हमारे पास जो x zero, x one, x two, x three वो वैल्यूज़ देखनी है। तो जो एक्स वन है वो आपका कितना था, एक्स वन जो है यहाँ पे हम बात करेंगे तो वो है आपका two point four five eighty three. X two जो हमने निकाला वो है two point nine four
Two point two nine four three. और उसके बाद एक्स थ्री भी हमने निकाला है, वो है आपका two point two seven nine one. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कहाँ तक आपका जो वैल्यू है वो सिमिलरली मिल रहा है। इसमें टू के बाद फोर आ गया है ना, तो ये तो हो नहीं सकता, तो ये तो बिल्कुल हटके हो गया। यहाँ पे देख रहे हैं आप टू पॉइंट टू नाइन है, यहाँ पे टू पॉइंट टू सेवन है। तो यहाँ पे जो है डेसिमल प्लेसेस में वन प्लेसेस पर ही सेम रिपीट हो रहे हैं। That means two point two तो आ रहा है, है ना। जो इंटरवल हमारा क्या था टू और थ्री था, तो उसमें जो है two point two nine two पर हमको मिल रहा है। अभी ये डेसिमल के बाद एक ही प्लेस पर मिला है हमको, और आगे देखना है इसमें, है ना। तो नेक्स्ट रूट जो है अप्रोक्सीमेशन रूट है वो हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन रूट के लिए हमने जो फंक्शन पर एक्स थ्री की वैल्यू रखी है, उसके बाद उसका जो डेरिवेटिव है उस पर जो वैल्यू है वो हमने पुट किया, तो इसकी जो वैल्यू है पहले देखते हैं एक्स थ्री की वैल्यू कितनी है। तो एक्स थ्री की वैल्यू जो है वो है two point two seven nine one है, है ना। तो two point two seven nine one पे two point two seven nine one है इसकी वैल्यू। और यहाँ पे जो है फंक्शन का निकाला है वो भी पॉजिटिव पे है, यहाँ पे उसका डेरिवेटिव जो वैल्यू है फंक्शन पर उसकी वो भी वैल्यू यहाँ पे है twelve point five eight two nine. उसके बाद हमको क्या करना है, नेक्स्ट पे हमें यहाँ पे पुट करना है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे जो Newton's मेथड में ये जो है इस फॉर्मूले पे हम एक्स फोर निकालेंगे, तो N X N is to क्या रखना पड़ेगा हमें, थ्री रखना पड़ेगा। तो ये एक्स फोर निकला है, इसमें क्या हो जाएगा x four is equals to होगा यहाँ पे x three minus f of x three divided by f dash x three. ये हो गया आपकी इक्वेशन जो है। तो यहाँ पे जो है x four is equals to x three की वैल्यू है आपकी यहाँ पे टू पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे कितना है two seven nine one minus f of two point two seven nine one divided by f dash two point seven nine one. यहाँ पे जो है two point two seven nine one minus यहाँ पे जो वैल्यू इसे सॉल्व करेंगे जब कैल्सी के थ्रू से, तो ये वैल्यू आई है आपकी eight point one two three into ten the power minus five. तो एग्जैक्टली जो एक्स फोर की जो वैल्यू है वो आई है आपकी two point two seven nine zero. तो ये जो वैल्यू है आ जाने के बाद में है ना two point two seven nine zero की वैल्यू आ जाने के बाद order of converse convergence of Newton's Raphson method convergence ये जो है वो लीनियर इक्वेशन पे होगा और ऑर्डर क्या हो जाएगा यहाँ पे टू, क्योंकि जो है यहाँ पे आप देखेंगे लीनियर तो हो गई, यहाँ पे जो ऑर्डर है वो टू आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है टू पॉइंट टू पर ही आ रहा है फिर से और सेवन जो रिपीटेड हो रहे हैं ना तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आप देखेंगे, मेरे कहने का मतलब यही है कि जो हमने x one x two x three and x four यहाँ तक निकाला है तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका टू पॉइंट नाइन आया था समथिंग समथिंग यहाँ पर टू पॉइंट सेवन कुछ आया था, यहाँ पे भी जो है two point sorry two point two nine ऐसा कुछ था, यहाँ पे टू पॉइंट टू सेवन और यहाँ पे भी जो है two point two seven nine zero यहाँ पे नाइन वन था। तो ये जो वैल्यू है आपको यहाँ पे जो है सेम सिमिलरली मिल रही है two point two seven nine one और यहाँ पे है two point two seven nine zero. तो एक्स थ्री और एक्स फोर में ही आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है, यहीं पे जो है रिपीटेड वैल्यू मिल रही है। तो जो हमारी जो अप्रोक्सीमेशन जो रूट है है ना, रियल रूट्स जो है वो यहाँ पे मिलेगी, कहाँ पे हो जाएगी वो वैल्यू जो है x three and x four, तो वो जो है आपका एक्स थ्री के पास मिल जाएगा। ठीक है, तो मतलब कि यहाँ पे जो इसकी अप्रोक्सीमेशन जो रूट रूट है वो आपका हो जाएगा two point two seven nine. ये जो है डेसिमल के बाद थ्री प्लेसेस पर सेम वैल्यूज मिल रही है एक्स थ्री और एक्स वन पे आप चाहे तो दे सकते हैं। एक्स थ्री की वैल्यू है two point two seven nine one है और यहाँ पे जो है एक्स फोर की वैल्यू कितनी है two point two seven nine zero है। इसका मतलब जो अप्रोक्सीमेशन जो रूट है, रिपीटेशन जो वैल्यू है वो आपकी यहीं पे मिल रही है। तो इसका मतलब ये है कि अप्रोक्सीमेशन जो रूट है वो एक्स थ्री और एक्स फोर, that means जो एक्स थ्री की वैल्यू है two point two seven nine zero और एक्स फोर है आपका two point two seven nine one है। तो यहाँ पे जो है मेरा वैल्यू जो है रूट जो है वो मिल जाएगा और इसी में ही मिलेगा टू और थ्री के बीच में, है ना, कहाँ पे मिलेगा two point two seven nine पे। तो ये जो है आपका जो है इस पॉलिनोमियल इक्वेशन का है ना, जो हमारे पास था x cube minus three x minus five पे is equals to zero पे, इसका जो है हमें जो है यहाँ पे जो रियल रूट्स है वो मिल गया है, अप्रोक्सीमेशन जो एक्यूरेट रूट्स है वो हमें यहाँ पे फाइंड आउट हो गया है, वो है आपका two point two seven nine zero. तो आपको जो है इसी तरीके से जो पॉलिनोमियल इक्वेशन है उसमें जो है आपका बहुत सारा मेथड है न्यूमेरिकल में, bisection method, Newton Raphson method, regula falsi method. तो आज हमने जो है Newton's मेथड में देख लिया कि कैसे हमको जो है पॉलिनोमियल इक्वेशन के लिए यहाँ पे उसको उसका फॉर्मूला यूज़ करते हैं, उसका मेथड यूज़ करते हैं, उसका जो रूट्स है पॉलिनोमियल रूट्स है उसको हमें फाइंड आउट करना था। इसी तरीके से आप जो है और भी क्वेश्चंस ले लीजिए और इस, इसी वर्किंग रूल इसी मेथड का यूज़ करते हुए आप उसका जो है रूट्स फाइंड आउट करते रहिए स्टूडेंट। प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट पे हम इसके और भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसके और भी जो मेथड्स हैं पॉलिनोमियल रूट्स निकालने के, उस मेथड पर हम जो है डिस्कस करेंगे। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you student.